बढ़ती महंगाई ने आम आदमी की कमर तोड़ दी है। चावल, दाल, आटा, सरसों तेल, सोयाबीन तेल या फिर चाय हो या नमक, हर चीज की कीमतें इतनी बढ़ गई हैं कि किचन का बजट गड़बड़ा गया है। उपभोक्ता मंत्रालय के अनुसार पिछले कुछ दिनों में खाने के तेलों की कीमतों में भारी इजाफा हुआ है। पैक पाम तेल सत्तासी रुपए से उछलकर करीब एक सौ इक्कीस रुपए, सूरजमुखी तेल 106 से एक रुपए, वनस्पति तेल 88 से 121 और सरसों का तेल 117 रुपए से एक सौ इक्यावन रुपए प्रति लीटर पर पहुंच गया है। खाने के तेल के अलावा चाय और दूध के दाम भी बढ़े हैं। खुली चाय 217 से दो सौ इक्यासी रुपए किलो पहुंच गई है, जबकि नमक के भाव भी इस साल 10 फीसदी बढ़ चुका है। वहीं दूध भी 7 फीसदी महंगा हो चुका है। अगर दालों की बात करें तो ताज़ा आंकड़ों के मुताबिक अरहर की दाल औसतन इक्यानवे रुपए किलो से करीब एक सौ छह रुपए, उड़द दाल निन्यानवे से एक सौ नौ, मसूर की दाल अड़सठ से अस्सी रुपए प्रति किलो तक पहुंच गई है। तो दोस्तों, इस बढ़ती महंगाई पर लगाम लगाने के लिए मोदी सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए? कमेंट बॉक्स में कमेंट कर अपनी राय हम तक जरूर पहुंचाएं।
दोस्तों, ऑडियो अगर पसंद आया है तो उसे पूरा सुनने के लिए गूगल प्ले स्टोर से अभी डाउनलोड करें Khabri App.